Dastarkhan ki Duniya में मोस्ट वेलकम. आज हम बनाने जा रहे हैं Chicken Hara Masala. मेरे व्यूअर्स की फरमाइश पर मैंने ये रेसिपी बनाई है। देखिए, ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनता है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपने मेरी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लें, जिससे कि मेरी ऐसी रेसिपी आपको रोज़ाना मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ किलो चिकन लिए हैं और उसके मीडियम पीस करा लिए हैं और उसको अच्छे से वॉश करके मैंने यहाँ पर रख लिया है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप के करीब तेल ले लिया है। उसे एक बर्तन में गर्म कर लेंगे। हमने यहाँ पर तीन बड़ी प्याज को स्लाइस करके रख लिया था। अब वो गर्म तेल में हम इसे शामिल कर देंगे और उसे तब तक के लिए भूनेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर की नहीं हो जाती। हमें यहाँ पर बिरस्ता नहीं करना है, हमें यहाँ पर प्याज को गोल्डन फ्राई करना है। प्याज को हमें लाइट गोल्डन तक ही करना है, ज़्यादा डार्क ब्राउन ना करें, नहीं तो ये जल सकती है और इसमें कड़वापन आ सकता है, जिससे हमारा पेस्ट ख़राब हो सकता है। यहाँ पर देखिए, मेरी प्याज बिल्कुल लाइट गोल्डन कलर की बनना स्टार्ट हो चुकी है। देखिए, बस इस स्टेज पर हमें गैस बंद कर देना है और इसे ठंडा कर लेना है और फिर इसमें दो टेबलस्पून जितना पानी डालकर हमें इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। यहाँ पर मैंने सात से आठ हरी मिर्च ले ली है और उसे टुकड़ों में काट लिया है। यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी हरा धनिया ले लिया है। हमें यहाँ पर पुदीना ऐड नहीं करना है, सिर्फ हरा धनिया ऐड करना है। अब हम एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और उसमें हरी मिर्च और हरा धनिया डालेंगे। मैंने यहाँ पर हाफ नींबू को निचोड़ लिया था, उसका जूस इसमें शामिल कर देंगे। एक बड़ा चम्मच दही भी मैंने इसमें शामिल कर दिया था। देखिए, यहाँ पर मेरा हरा पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। अब हम एक वाइट पेस्ट तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर दस बादाम, छः काजू और दो बड़े चम्मच खोपरे की छीन ले ली है। जो Dessicated coconut आता है ना, वो ले लें और उसे अच्छा से बारीक पानी डालकर पेस्ट बना लें। यहाँ पर पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और उसमें डेढ़ कप के करीब तेल गर्म करेंगे। तेल गर्म होते ही मैं इसमें कुछ खड़े गरम मसाले दूंगी, जिसका मेजरमेंट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां जाकर चेक कर लेना। इन खड़े गरम मसालों को हम इस तेल में डाल देंगे। गरम मसाले चटकते ही हम इसमें जो हमने चिकन साफ करके रखा था वो इसमें शामिल कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट अच्छे से तेल में भून लेंगे, जिससे कि हमारी चिकन की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी और चिकन की बोटी का रंग भी अलग हो जाएगा। देखिए, यहाँ पर चिकन की बोटी वाइट जैसी हो गई है। इसमें हमने अब तीन बड़े चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल किया है। उसे भी हम कुछ देर के लिए भून लेंगे, जब तक कि हमारा अदरक लहसुन की स्मेल ख़त्म नहीं हो जाती और हमारी चिकन की बोटी अच्छे से मिक्स नहीं हो जाती, तब तक हम इसे भूनेंगे। यहाँ पर मैंने एक चाय का चम्मच हल्दी पाउडर शामिल किया है और चार से पाँच बड़े चम्मच धनिया पाउडर शामिल किया है।
हल्दी और धनिए को हम अच्छे से भून लेंगे। दो से तीन मिनट का इसे अच्छे से भूनेंगे। इसके बाद हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है। मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच भरकर नमक लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शामिल कर सकते हैं। और इसे भी एक से दो मिनट भून लेंगे। इसके बाद हमने जो हरा पेस्ट बनाया था वो आधा कप के करीब था, वो इसमें शामिल कर देंगे और फिर इसे भी दो तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। हमने यहाँ पर हरे मसाला जो ग्राइंड किया था उसमें पानी डालकर वो पानी भी थोड़ा सा शामिल कर देंगे और उसे भी अच्छे से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। हमने जो प्याज का पेस्ट बनाया था वो हम इसमें शामिल कर देंगे और उसे भी कुछ देर के लिए भून लेंगे। ये Chicken Hara Masala बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आप अपने मेहमानों को खिलाएंगे तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे और आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रुकेंगे। इतना टेस्टी और लजीज बनता है। चार से पाँच मिनट भुनने के बाद हमने यहाँ पर चार हरी मिर्च आगे और पीछे से काट कर उसे अक्खी शामिल कर दी है और उसे भी कुछ देर के लिए पका लेना है। इसके बाद मैंने यहाँ पर जो बादाम, काजू और कोकोनट का पेस्ट बनाया था वो भी शामिल कर देंगे और उसे भी अच्छे से चलाकर अच्छे से कुछ देर के लिए भून लेंगे। हमने यहाँ पर आधा कप के करीब पानी शामिल किया था और उसे अच्छे से भूनेंगे, नहीं तो हमारा मसाला चिपक सकता है, इसलिए हमने पानी शामिल किया है। पानी डालकर इसे अच्छे से भूनेंगे और तब तक भूनेंगे जब तक कि ये पानी खुश्क ना हो जाए और हमारा बादाम और जो नारियल का पेस्ट है वो अच्छे से पक ना जाए। देखिए यहाँ पर तेल सेपरेट हो चुका है। अब इसमें हम एक कप के करीब पानी शामिल करेंगे और इसे चलाकर तब तक के लिए पकाएंगे जब तक कि हमारी चिकन गल ना जाए। हमें ढक्कन नहीं ढकना है, ऐसे ही पकाना है, क्योंकि अगर हम ढक्कन ढक देंगे तो हमारे चिकन का कलर डार्क हो सकता है या फिर ब्लैक हो सकता है। इसलिए हमें इसे खुले में ही पकाना है और तब तक पकाना है जब तक कि हमारी चिकन की जो पीस हैं वो अच्छे से गल ना जाए। हमने इसे पंद्रह से बीस मिनट स्लो आंच पर पकाना है। देखिए यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं, हमारी चिकन अच्छे से पक चुकी है। देखिए मैं यहाँ पर आपको तोड़कर बताती हूँ। देखिए ये अच्छे से पक चुकी है। अभी स्टेज पर हमें इसमें ढाई सौ ग्राम के करीब फेंटा हुआ दही शामिल करना है। दही को अच्छे से फेंट ले और फिर शामिल करें, इससे हमारी ग्रेवी में गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और वो अच्छे से स्मूथ ग्रेवी बनेगी। और इसे कुछ देर के लिए चला लेंगे और फिर इसे कुछ देर के लिए पकाएंगे। हमने यहाँ पर दही चिकन गलने के बाद डाला है, क्योंकि कभी-कभी दही शुरू में डाल देने से हमारी चिकन को पकने में वक्त लग सकता है, इसलिए दही को बाद में ही शामिल करें।
एक दो मिनट के बाद हमने यहाँ पर घर की फेंटी हुई मलाई ली है, ये आधा कप के करीब है, वो हम इसमें शामिल कर देंगे। अगर आप बाज़ार की Fresh Cream लेते हैं तो वो भी इसमें शामिल कर सकते हैं। जब हम क्रीम शामिल करेंगे तो ज़्यादा देर नहीं पकाना है, बस दो से तीन मिनट ही इसे पकाना है। इसके बाद हम इसमें हरा धनिया और गरम मसाला ऐड करेंगे। हमने यहाँ पर कटा हुआ हरा धनिया डाला है, आपकी मर्ज़ी है, आप चाहें तो नहीं भी डालेंगे तो चलेगा। इसके बाद हमने इसमें आधा चम्मच के करीब पिसा हुआ गरम मसाला शामिल किया है और उसे भी अच्छे से चम्मच से चलाकर मिक्स कर देंगे। अगर आपको इसका सूप गाढ़ा लगता है और आप इसे पतला सूप करना चाहते हैं तो आप एक कप के करीब पानी गर्म कर लें और वो इसमें शामिल कर दें। देखिए, गर्म पानी ही शामिल करें, ठंडा पानी ऐड ना करें, नहीं तो इसका टेस्ट बिगड़ जाएगा। फिर इसको आप इसमें शामिल करके एक मिनट के लिए पका लें। बस हमारी चिकन तैयार है, अब हम इसे सर्व करेंगे। Chicken Hara Masala बहुत ही लजीज और बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होता है। इसे आप रोटी, नान, चावल या रुमाली रोटी के साथ सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरी फैमिली को तो ये बेहद पसंद है। आपने कभी बनाया क्या? आप इसे ज़रूर बनाएं और तारीफ़ें बटोरें। आप भी खाइए और आपके मेहमानों को भी खिलाइए और खाइए, खिलाइए और खुश रहिए।